प्रोगाम आप देख रहे हैं प्राइम टाइम देखा करते हैं टेक टीवी पे और आज हम प्रोगाम के दो बहुत इंपॉर्टन्ट सेग्मेंट लेकर आए हैं आपको अच्छे लगेंगे जो हम गुफटबू करने जा रहे हैं क्योंकि कुछ बड़ी अजीब गरीब तरीके से नेरेटिव पेश किया जाता है आपके सामने बड़े बड़े अच्छे अखबार पाकिस्तान के अगर हम देखे कि मुस्लिम उम्मा लबैक कहती ही पाकिस्तान की जाने बढ़ गई है और कश्मीर का मसला हो यह दीगर मसाइल हो इस पर बात करेंगे खालिस्तान पे कुछ गर्म गर्मी आपको मालूम है हम कैनेड़ा से शो करते हैं और यहां पे मामला हमेशा ही गरम रहता है कौन लोग है जो इस मामले को उच्छालने में आगे पीछे होते हैं यह बड़ा एहम है आज के शो में आपको हम यह बताएंगे इसके साथ साथ कैनेड़ा में और कश्मीर के हवाले से क्या हो रहा है खालिस्तान के हवाले से क्या हो रहा है यहां के लोग क्या बेयानात दे रहे हैं क्या صورتحال है, क्या analysis है, बड़े एहम मेहमान हमारे साथ मौजूद है, पहले सेग्मेंट है, हमारे साथ ताहिर असलम गौरण साथ मौजूद है, उनको वेलकम करते हैं, गौरण साथ वजारत खारजा, Foreign Affairs of United Arab Emirates and Kingdom of Saudi Arabia, Muslim, brother, मुल्क, दो लोग दोड़े वे चले गए हैं पाकिस्तान की मदद करें, पता नहीं यह मदद है, या वो एक तरह की तसली देना है, या अंदर कोई और पेगाम देना है, बहुत सरी बाते में लिए होई है, वज़ा यह थी कि कुछिता दिनों जब UAE ने एक बहुत एवार्ड दिया मुदी साब को, तो पाकिस्तान के मीडिया, पाकिस्तान के सियासी हलकों में और खासर पर सोशल मीडिया पर एक तवान बत्तमीजी बरपा हुआ, कि जी मिल्लत इसलामिया के, उम्मा के जो लीडर हैं, वो हमें छोड़ गए, अच्छा, वो जो लीडर हैं, जो खासर पर गॉल्फ रियासस के, या साओधी अरेबिया के, उनको परवा भी नहीं होती इन बातों की, वो पाकिस्तान की आर्मी हो, या पाकिस्तान की दूसरी जो इस्टैबलिश्मेंट की एजन्सिया हैं, उनसे अगर कोई काम लेते हैं, तो वो पैसे देते हैं, अपन है, अमेरिका का पेगाम पाकिसान को देना, ये अब गॉल्फ स्टेट्स के लोगों के पास हैं, तो ये जो वजारते खारजा दोनों मुलकों के इनके जो हेड्स हैं, यानि के फॉर्म मिनिस्टर जो पहुंचे हैं, वो शायद पाकिसान को जो हमारे सोर्स बताते हैं, वो ये पेगाम देने गएें कि अपना ये जो रेटरिक है, ये ये है, एमरीका ने बढ़ाहufर्स डयरेक्ली कोई बात की, बलके आब वो बाचचीत होती है इन अरब दोस्तों के जरीए पाकिस्तान से और वो कोई प्यार भरा पैगाम नहीं है बलके वो यह है कि यह जो इतना सीरियस एक नुकलर इशू है इसको आप जिस तरीके से इसका मजाख उड़ा रहे हैं जिस तरीके से आपने इसकी एक मौकरी कर ली है कि अटामिक बम नहीं हो गए कि फुल जड़ियां होगे जिसको आप हर कोई आदा पाओ पाओ के करते हैं आपने सुना होगा वो शेख रशीद ने जो बयान दिया था इतना एक वो मिनिस्टर रेलवे हैं शेख रशीद साब वो मीडिया पर आते हैं वो कहते हैं कि जी हमारे पास एक आदा पाओ का बम है न्यूकिलर नहीं हो गए यह बदाम पिस्ते हो गए या इनको हम एक रिस्पॉंसिबल न्यूकिलर स्टेट हैं क्या हैं कि आपने भी कल हमारा टैक्टीप एक शोबे बाचीत की थी बड़ी मुझे उस बाचीत से मुझे मुझे बड़ी इन्फॉर्मेशन मिली थी यह मजा क इसलिए बनाया हुआ कि इनको पता ही नहीं के सीरिस बाते होती क्या हैं यह सारा एक ड्रामा रचाने का एक रवया है जो सतर बहुतर साल से बदकिस्मदी से यह चला रहे हैं जिसकी वजह से अवाम को यह बेवकूफ बनाया हुआ है लेकिन अब वैसे पाकिसान की अवाम जो सोचल मीडिया से मैं अदाजा होता है वो बिलकुल अंहरों में नहीं है यह बेवकूफ बनने को टैयार नहीं है सुआए इनके हाईपर-Nationalists, सुआए इनके ट्रोल्स यह सुआए इनके जिनके मफदात हैं पी-टी- आई की or establishment की हकूमत के साथ इसके इलावा किसी को पाक्सानी औरिजन के लोग हैं जो दुनिया में पहले हुए हम भी इनको मजाख मी लेते हैं तो चुके इनके हाँ कोई सीरियसनेस का है ही ही रवीया नी आपके इसी सीरियसनेस पे चलें आज थोड़ा सा लाइटर मोड में हम आपको अपने पाकिस्तान के एक वजीर की बात स करता है तो उसकी एहमियत होती है लेकिन ये निकलियर वार ये जंग ये लड़ाई ये घजवाएं ये कैसा मजाख बना दिया है पाकिस्तान के पारलिमानी अफेर्स के फैडल मिनिस्टर अली मौमद खान साब ने क्या फरमाया है घजवा हिंद के बारे में ये मैं आपको दिखाना चाहूंगा आप लोग जरूर देखिएगा और अपनी कॉमेंट हमें अपने नीचे जो वीडियो है उसमें जरूर दीजेगा ये देखते हैं जरा साब अली मौमद गजवाहिं जिसका जिकर प्रगंबर ने खुदास साल पहले किया था उसके बतिदा हो चुकी ज जो हम एफर्ट डालने हैं इस गजवे में इस जहाद में जहाद से लोगों को डराया ना करें इसलाम का बुन्यादी इसलाम का बुन्यादी ये सतों हैं हम करें जहाद और करें जहाद किया भी है और करेंगे भी तल्वार उठाके भी करेंगे कलम उठाके करें जबान से भ उसका अगर हम ये नेरेटिव देखा है तो हमें लगता ही है कि अगर जैसे मैं अगर इंडिया हूँ या भारत को उनके जो एहम लोग है उनको देखना चाहिए कि ऐलाने जंग हो गया है तबल बजा दिये गए हैं ड्रम्स अर बीटिंग और मार्च शुरू कर दिया है घजवा हिंद की जानब से ये ये इस इस जोक इस इंट इड़ा साब जी देखिए बिलकुल मैं ये जोक भी है और बहुत सीरिस मसला भी है बयक वक्त अगर पाकिसान के मिनिस्टर अगर क्या यकीनी तोर पर एक की बात नी सिर्फ इस शक्स की बात नी आप किसी भी मिनिस्टर को उठा ले इवन प्राइम मिनिस्टर आपका ये बात कर रहा है जहाद की बात कर रहा है तो अगर ये रविया जो है जो जिससे जहाद जिससे पूरी दुनिया तंग आई हुई है ठीक है चुक्के वो जो जहाद की कानुटेशन थी कोई साड़े चौदा सो साल पे लिए साम वाली वो अब है ही नहीं, अब वो सोविरिन स्टेट्स होती हैं, अब वो कोई ट्राइब्स के या किसी मजभी गरो का काम नहीं है कि पर्टेक्ट करना है, अम्मा को या मुसलिम बरादरी को अब तो स्टेट ने अपने आपको पर्टेक्ट करना होता है, और एक स्टेट में कई मजाइब के लोग रह रहे होते हैं, लहाज़ा ये सारे का सारा कानसेप्ट ही एहमकाना और बेवकुफाना है, मगर एहमकाना और बेवकुफाना अपनी जगा पर सोचे नहीं बात य कि ये किन लोगों के मूँ से आ रहा है प्राइम मिनिस्टर से ले के मिनिस्टर के मूँ से आ रही है वो ये कहते हैं कि हम रियास्ट मदीन हैं यानि कि एक तरफ मजब का कार्ड हम ऐसे इस्तमाल करते हैं फिर उनके ज़रबात को भारा जाता है कि मार्च करो कश्मीर की जाने और जहाद करेंगे घजनवी फिर आप देखते हैं कि प्लीस वाले फाजी जो एना प्ले कार्ड लेके सड़कों पर मार्च कर रहे हैं फिर आप देखते हैं कि काय जाता है कि जुम्हे की नमाज के बाद आदा घंटा आप खड़े हो जाएं बाहरा और उसे जो एना मतलब हम कश्मीर फता कर लेंगे तो उसमें ही जी रहे हैं उसी माइंड सेट में जी रहे हैं और यह आगे मूव ही नहीं करना चाहते बदकिस्मती से जहां से आपने बात शुरू की थी कि दो इसलामी मुमालिक के मैं इसलामी नहीं कोंगा दो मुमालिक के यू एई भी एक तरह की बड़ी सेकुलर रियासत है ठीक है सौदी अरबिक है मजभी रियासत मगर उनमें भी बहुत तबदीलियां आ रहे हैं वक्त के साथ चुक्क उनको भी पता चल रहा है हमने दुनिया के साथ रहना है अच्छे जया को बहुत ज़यरा असलामी भी होते ते तो पाकिस्तान के साथ वो अपने मफदार की वज़ासे जुड़े होते थे तु कोई वो उम्मा की लड़ी में तो नहीं बहुत अहुते ते जबे देन पाकिस्तानी मुस्लिम्स जो हों ने उनके अंदर ही उनको मौकरी का निशाना बना रही है बिलकुँ अब यह एकि इनको यह जो आपसेशन है कश्मीर आपसेशन इससे बहारा ना होगा कुछ नहीं हो सकता यह जो अपना चूरन बेच रहे हैं इनको भी वैसे बात है अच्छा अब यह जो मैं तो गुरा साब आपको बात काट रहा हूं लेकिन मैं यह सोच सोच के परेशान हूं कि आप तो कश्मीर की बात कर रहे हैं कश्मीर तो एक चलो दो स्टेट के दरमयान एक वो मसले मतलब आर यू जोकिंग कि न्यूकलर की बात कैसे आराम से कर ल सीनियर अनलिस्ट है रिजवान साब ने और आपी के शो में उन्होंने जो गुफ्तुगू की थी मैं चाहूंगा नाजरीन और वियूर्द इस क्लिप को आप देखिए और आपको सौंच में आएगा जो रेटरिक है जो पाकिस्तान का नेरेटिव है जो जिस तरह से वो हालू की तरह जो एटम बम बट रहें जेबों में लेके घूम रहें जिस तरह से रिजवान साब ने इसको बड़े खुबसूरत लफजों में मैं आपके दो मिनट लूँगा लेकिन ये वीडियो जरूर देखेगा वियूर्स विल बी राइट बैक आज तक दुनिया में का नहीं है गो कि आप हैं मतलब डिफेक्टों हैं पूरी दुनिया को पता है लेकिन उसकी वज़ा और भी बेशमार होंगी लेकिन उसकी एक में रीजन ये है कि दुनिया आपको रिस्पॉसिबल स्टेट नी समझती पाकिस्तान में कोई ऐसा नॉन नॉक्लियर डॉक्ट्रिन नहीं है कि जिसको दुनिया के सिर्यस तिंक टैंक्स और दुनिया की सिर्यस जो कैपिटल्स रहें ये इन होता है तो वो न्यूक भी फायर हो जाएगा ये बलके ये तो उनको पुटाकों की तरह लेते हैं वो उससे भी उससे भी काम डिग्रेड किया हुआ है इसलिए मुझे आप फील होता है कि जब वैस्ट और अमरीका जब इन्होंने डेटोनेट किया था पाकिस्तान ने तो इनक सन्भाल के रखना हुती है और कहीं कहीं यूज करना हुए य्रीजन कया हैनियोक्स के बात करने की को डिली से जंक की बात शुन Grid का आप डिली पर कहरें ना किems डिली पर चला इंगे पटाखे नेहीं है दो 200 ग्राम के भी हैं एक सो ग्राम के भी हैं पता है क्या पूले जा तो उद्दर से तो जा कन्वेंशनल वार की बात भी नहीं आ रही तो आप नुकलियर नुकलियर के यह जा रहे हैं अच्छा अब क्या चाहते हैं आप दुनिया ने जहां आपके बाकी बलफ कॉल की आपका नुकलियर बलफ भी काल कर दे तब आपको सकून आ जाएगा मतलब क क्या चाहते हैं आप नुकलियर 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 की बात करके अच्छा है फिर्स करें आप अच्छे थ्रेट यूज करें मैं समझता हूं आप चाल्डिश हैं आपको यह अच्छा लगता है कि आप नुक नुक बोलते रहें तो आप इसको यह थे थ्रेट यूज करना मुझे अलफाज हैं शब्द हैं जो मुझे इस वक्त इस गुफ्तुगू से मिले हैं एक वर तब फिर सीरियस रिस्पॉंसिबल और चाइल्डिश क्या पाकिस्तान वाकई इस काबिल है कि वह एक न्यूक्लियर केपबल स्टेट का स्टैटस रखे या अब टाइम आ गया है कि इस पे बाची शुरू हो कि अब वो उसको रोल बैक किया जाए क्योंकि अगर आप अपने मुझे जबानी फायर से इस तरह की बात कर सकते हैं कल को कोई सर फिरा कोई जनूनी कोई जिहादी उसके हाथ में वो बटन आ गया या उसके हाथ में वो कोड आ गया और उसने वो उ नूकलियर जो ऑगनेजेशन्स हैं उन में इनको एक नूकलियर पावर के तोर पर नहीं रखा जाता है। सर्फ इनका एक ही स्टैटिस है कि इनके पास एटमी हत्यारों की कुछ सलाहियत है। ठीक है। उस स्टैटिस के इलावा इनको कभी भी शीरिस नहीं लेते। एवन अ पाकिस्तान के यह जो नूकलियर कुछ जखायर हैं यह एक नाइट मेर हैं इसलिए कि यह किसी वक्त भी लूज ओसकते हैं। यह खत्रा था खैर वह खत्रा शायद अब उतना नहीं रहा होगा आज के जमाने में इसलिए कि दुनिया बाकी के दुनिया बहुत तरकी कर गई ह हमने तो स्रफ एक ही कम किया तबाहिके लिए हमने कुछ एक हत्यार बनाने की कोशची gotic day के इसके हिलावा बाकी किसी चीजह में तरकी कि अब बाकी दुनिया हर चीजह में तरकी कर गई है मेरा नहीं खियाल के इनकी वो अगर इनके हां से कोई की लूजए इन्हों ने कर वतीरा पनाया हुआ उससे ये ना सिर्फ के मजाग का निशाना बने हुए पूरी दुनिया में बलके ये रियासत को अवाम को बहुत पीछे दकेल चुके हैं दकेल नहीं रहें दकेल चुके हुए हैं जी और मजीद जितनी पस्ती में बदकिस्मती से हर तरह के हालाद जाए मौशी हों चाए सियासी हों चाए इन्सानी हुक की बात हो वो मजीद नीचे से नीचे जा रही है सुर्टेहाद तो मैं ही समयता हूँ ये वड़ी बदकिस्मती है तो इसका मतलब है कोर साब के यूए ई और के एसे के जो फॉरिन मिनिस्टर्स हैं और उन्हों ने बाजवा साब चीफ और आर्मी स्टाफ से भी मुलागात किये वो ये पेगाम देने गए हैं के स्टॉप दिस नॉंसेंस जो इन्साइट हैं वो बिलकुल यही कहने गए हैं के बही आप इसको रोकें सिर्फ और सिर्फ हम पीछे बात आप कर रहे थे सिर्फ और सिर्फ जो अर्म मालिक के फॉर्म मिनिस्टर्स हैं वो पाकिसान को डील कर रहे हैं इंस्टेट पहले अमेरिका डील किया करता था वो कर रहे हैं सिर्फ अमेरिका के साथ कम्यूनिकेशन के लिए नहीं बलके भारत के साथ कम्यूनिकेशन के लिए वो डील कर रहे हैं इसलिए कि भा कमल तौर पर देश्टगर्दी और जहादी कारवाईयों की जो सरगर्मियां वो बन नहीं होती है आप से कोई बात नहीं हो सकती है अच्छा पाकिस्तान बात चीछ भारत के लिए करने के लिए मरा जाता है इमरान खान हो चाए फौरम मिनिस्टर पाकिस्तान को मरे जाते हैं किसे बात हो जाए बात हो जाए वो बात इसलिए नहीं कर रहे उनको ये पता है खाने पिछले अदوार में पाकिस्तान के साथ बाते करके ही अपना सब कुछ गवाया चूबकिमूदी सामने एक बात वाज़र कर कह दी थी कि बरूद और बरूद के महाल में बाचीद नहीं नहीं हो सकती दूसरी अब इस माहल में हो सकती है आप मुझे बताएं आपने माहल बनाएं आपके दो मिनिस्टर तीन मिनिस्टर वजीर आजम स्टेट स्पीच आके करते हैं और धंकिया देने लग जाते हैं और धंकिया देने लग जाते हैं और धंकिया देने लग जाते हैं ना इनको RSS का पता है, ना BJP का पता है, ना इस वक्त उनको भारत के जो फर्म अजाई में उनका सही से अंदाजाए लेकर वैसे ये है कि एक बात ता है कि पाकिस्तान को इस बार ये समझ आगी कि भारत जिस तरह फर्म अंदाज के साथ डटा है इस बार, इनका कोई भी जो हो कराते थे, कोई दैशितगर्दी कराते थे, उधर से अमन की आशा के लोग कुछ आंटियां चले जाते थे और वे बैठ चाते थे, पहले हम समझते थे कि शायद ये चले अमन होना चाहिए, बाद ने पता चला कि वो असल में वो दैशितगर्दी के कारवाईयों पर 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 आप ये करें, अब मैं वो जो आप फॉर्मिनिस्टर्स दोनों की बात कर रहे हैं जहां से हमारी बात चुकिए, वो भी असल में भारत के पॉइंट वियू से भी वो उन्हों से बात उन्हों ने की होगी, जो हमारे इंफरमेशन बताती है, उन्हों वाज़ तोर पर पाकिस्तानी जो मीडिया है और पाकिस्तानी पॉलिटीशन अपनी पॉब्ली कंजम्शन के लिए ये एक सुब्की जो है ना जो उनको महसूस होती है के जी प्रैमिस अनिंदा मूदी को एवाड दिया था, वो ये कहते हैं जी कंपनसेशन होगया, वो अब हमारे पास मॉनिटर कर रहा हूँ, मीडिया टॉन डाउन हो गया पाकिस्तान का काफी हद तक, हाँ मतलब दो दिन से जएदा मैं आज की हद तक ही है, आज मैंने देखा है वो रेलिटिवली टॉन डाउन है, अब लेकिन कोई पता नहीं है कि ये जो मिस्टर खान है, ये अपनी खर्द सेलेकर के, फिर इनका मसला नहीं है, मैं सिर्फ इनको ही सिंगल आउट नहीं करना चाहता, I don't want to be very unfair, वो जो इस्टैबलिश्मेंट है, असल तो वो है न, इस्टैबलिश्मेंट, अभी वो जो मिल्टरी के स्पोक्सपरसन है, उन्होंने परसों की प्रेस कांफरेंट है, फ hyper nationalist Pakistanis, चाहे वो Nachtnayा में रहते हों, चाहे अमरीका में रहते हों, अचा अनीसअ종, जो पाकिसानी पाकिसान में रहते हैं उनकी अकसरिये तंग आई ही है, मelles कि पाकिसानी कानिडा, अशाए में रहते हैं वो इनकी establishment के मानने वालोो मानने वाली ज्यादा है, उनकी अकसरिये इसलिए कि वो उनको ग्राउंड में वो मसायल का सामना नहीं करना पड़ता न वो यहां पे बैठके उनको एक चूरन सा वो बेच रहे हैं जी कि यह बड़ी जो है नॉन करॉप्ट गॉर्मेंट अंको यह नहीं पता कि मेंटली और इंटिलेक्शली कितनी करॉप्ट था उसकी उनको तो केरी ऱहीं कि क्या कर रहें क्या नहीं कर रहें ليकि मैंनोर्टी जॉय है वो ऐसी जुरी होती है फूरा कश्रण के साथ के जैसी खुदा हैं या बल् कि यही जो हैना पर्दान जो ना हमने तश्वीर की जानी है इनी के साथ हमने गाड़ी में बैटना है सिगरेट पीना है दर्वादा खोलना है गाड़ी का एंड देन उनका सारा कुछ जिन्दगी सपल हो जाती है तो और सीज की कुछ एक ऐसा गुरूप है लेकिन बात वही है कि ना सिर्फ इमरान खान उनके टीम जो उनको सेलेक्ट करके लाएं उनकी सीरियसनेस को अब सीरियस होना पड़ेगा उनकी जो रिस्पांसिबलिटी है उसको रिस्पांसिबल होना पड़ेगा और यह चाइल्डिश बचकाना रवएए छोडने पड़ेंगे दिल तो बच्चा है इस तरह का बेयान से पहले आपको सौ मरतबह ये सोचना होगा कि अगर भारत का लेटनेट जनरल सेटिंग लेटनेट जनरल ये बयान दे दे के हमारे पास अटॉमिक है और हम अटॉमिक कर सकते हैं तो पूरी दुनिया हिल जाएगी लेकिन आपके बार बार इस तरह की धंके देने के बाद दु चलेंगे बड़ा इंपॉर्टन सेग्मेंट है खालिस्तान के हवाले से इस की क्लिप के फॉर बाद दो शुरू होगा स्टे ट्यून आल भी राइट बैक